हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अहम अपडेट हैं, कुछ जरूरी अपडेट हैं, उस पर बात करेंगे। इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान वैक्सीन और क्वारंटीन को लेकर विवाद अब काफी आगे बढ़ चुका है, उस पर बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, एयर इंडिया एक बार फिर टाटा के हाथों में चली गई है, उस पर बात करेंगे। साथ में ही 10 अक्टूबर से कई सारी पाबंदियां शुरू होने जा रही हैं सऊदी अरब में, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Dubai, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान जारी क्वारंटीन विवाद को लेकर। अभी कुछ दिन पहले इंग्लैंड ने एक नियम बना दिया था जिसमें कहा गया था कि भारत, थाईलैंड, तुर्की, जॉर्डन और यूएई यानी यहाँ के नागरिकों को जो 4 अक्टूबर से इंग्लैंड में आएंगे उन्हें 10 दिन क्वारंटीन रहना होगा। अगर उन्होंने वैक्सीन लगवाई हुई है तब भी, यानी अगर इंडिया से कोई कोविशील्ड वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर इंग्लैंड जा रहा है, यानी उसका वैक्सीनेशन हुआ है, तो भी उसे इंग्लैंड में 10 दिन क्वारंटीन होना पड़ेगा 4 अक्टूबर से। इसके बाद भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई थी और इसको भेदभाव भरी नीति बताया था और भारत सरकार ने धमकी भरे लहजे में कहा था कि अगर इस तरीके से इंग्लैंड करेगा तो भारत के पास भी अधिकार है कि इंग्लैंड से आने वाले नागरिकों को वो भी इसी तरीके से उनके ऊपर भी नियम लागू करेगा। तो अब ये धमकी हकीकत में बदल चुकी है और जैसे को तैसा का आईना दिखाया है भारत सरकार ने। 4 अक्टूबर से भारत सरकार ने ऐलान किया है कि 4 अक्टूबर से इंग्लैंड से आने वाले नागरिकों को अगर वो फुली वैक्सीनेटेड है तब भी उन्हें इंडिया में 10 दिन क्वारंटीन रहना होगा। इसके अलावा उन्हें इंग्लैंड से आने से पहले 72 घंटे के अंदर अपना पीसीआर टेस्ट की रिपोर्ट लानी होगी इंडिया में, और इंडिया में जब अराइवल करेंगे तब भी उनका पीसीआर टेस्ट होगा। इसके अलावा 8वें दिन उनका पीसीआर टेस्ट होगा और 10 दिन उन्हें इंडिया में क्वारंटीन रहना होगा। तो ये एक कड़ा संदेश दिया है इंडिया ने उन देशों के लिए भी जो देश मनमानी तरीके से क्वारंटीन को लेकर और वैक्सीन को लेकर नियम अपना रहे हैं। कुछ देश वैक्सीन को मान्यता दे रहे हैं, कुछ देश नहीं दे रहे हैं। इसके अलावा कई कई सारे ऐसे देश हैं जहां पर अगर आप इंडिया से वैक्सीन लगवा कर जा रहे हैं तो आप 8 दिन क्वारंटीन रहेंगे, 10 दिन क्वारंटीन रहेंगे, लेकिन अगर आप उन्हीं देशों के वैक्सीन लगवा कर आए हैं तो आप 2 दिन क्वारंटीन रहेंगे। इसके अलावा कतर का ही आप उदाहरण देख लिए, अगर आप इंडिया से वैक्सीन लगवा कर कतर जा रहे हैं तो आपको 10 दिन क्वारंटीन रहना होगा, लेकिन अगर आप कतर से वैक्सीन लगवा कर छुट्टी पर आ रहे हैं तो आप अगर कतर जाते हैं तो 2 ही दिन क्वारंटीन रहना होगा। अब इंग्लैंड का ताजा विवाद आप देख लीजिए, क्योंकि ये दुनिया भर के कई सारे देश ऐसा कर रहे हैं। क्योंकि इंग्लैंड ने अभी क्या किया है कि जो अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, इसराइल से जो लोग जाएंगे वैक्सीन लगवा कर तो उनको तो क्वारंटीन नहीं किया जाएगा, लेकिन अगर इंडिया में वैक्सीन आपने लगवा ली है कोविशील्ड की दोनों डोज, तब भी आपको 10 दिन इंग्लैंड में 4 अक्टूबर से क्वारंटीन होना पड़ेगा। तो अब भारत सरकार ने इस पर कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है और 4 अक्टूबर से इंग्लैंड से इंडिया में आने वाले नागरिकों को 10 दिन कोरन्टीन करने का फैसला किया है। ये विवाद अब काफ़ी आगे बढ़ चुका है इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान। इसके अलावा भारत ने 50 लाख डोज जो कोविशील्ड वैक्सीन की है उसको इंग्लैंड में दी हुई थी। तो ये तमाम चीज़ें हुई हैं इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान, फिर भी ये विवाद अब काफ़ी आगे बढ़ चुका है। देखते हैं दोस्तों ये विवाद कब खत्म होता है वैक्सीन को लेकर और क्वारंटीन को लेकर। अगली अपडेट दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही बड़ी अपडेट है एयर इंडिया की तरफ से। पिछले काफी समय से एयर इंडिया घाटे में चल रही थी और भारत सरकार उसे बेचने का प्रयास कर रही थी, तो अब एयर इंडिया बिक चुकी है या कह सकते हैं आप कि एयर इंडिया की घर वापसी हो चुकी है। एयर इंडिया को टाटा ने खरीद लिया है। 1932 में जेआरडी टाटा ने पहली फ्लाइट उड़ाई थी, तब से टाटा एयरलाइंस ही हुआ करती थी, यानी पहले भी ये टाटा एयरलाइंस ही थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरपन में नेहरू के दौर में राष्ट्रीयकरण हुआ तो एयर इंडिया इसको बना दिया गया, यानी टाटा एयर इंडिया हो गई। उन्नीस सौ तिरपन में जब भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे तो उन्होंने जो राष्ट्रीयकरण किया उसमें टाटा को एयर इंडिया बना दिया गया। अब फिर से एक बार टाटा के हाथों में एयर इंडिया चली गई है। टाटा के पास पहले ही विस्तारा और एयर एशिया एयरलाइंस है। उम्मीद है कि तीनों के गठजोड़ से अच्छी सर्विस लोगों को मिलेगी और सच्चाई ये भी है कि टाटा के सिवाय कोई शायद ही एयर इंडिया को चला पाता। तो अगली अपडेट दोस्तों सऊदी अरब को लेकर है। तो सऊदी अरब में 10 अक्टूबर से सख्ती बढ़ने जा रही है उन लोगों ने जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाया हुआ है, जिन्होंने वैक्सीन की डोज कंप्लीट नहीं की हुई है, क्योंकि 10 अक्टूबर से कई सारे जगहों पर आपके जाने पर बंदिश रहेगी। ना तो आप सरकारी कार्यालय में जा सकते हैं, ना ही प्राइवेट कार्यालय में जा सकते हैं। इसके अलावा आप ट्रांसपोर्ट का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, फ्लाइट का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। साथ में ही दोस्तों शॉपिंग मॉल में नहीं जा सकते हैं, जिम में नहीं जा सकते हैं, इसके अलावा कॉफ़ी सेंटर पर नहीं जा सकते हैं। कई सारे जगहों पर आपके लिए पाबंदी लगा लगा दी जाएगी। 10 अक्टूबर से सार्वजनिक जगहों पर भी आप नहीं जा सकते हैं अगर आप वैक्सीन की डोज कंप्लीट नहीं किए हुए हैं तो। तो आपसे गुजारिश है, अगर आप सऊदी अरबिया में रहते हैं तो आप इन बंदिशों से बचना चाहते हैं, आप इन पाबंदियों से बचना चाहते हैं, हर जगह आप अपनी एंट्री करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपके ऊपर कोई बंदिश न रहे, आप एंट्री कर सकें बिना रोक टोक के, तो आप वैक्सीन की डोज कंप्लीट कर लीजिए। बहरहाल अभी फ्लाइट को लेकर दोस्तों नई कोई अपडेट नहीं है कि इंडिया से सऊदी के लिए उन लोगों के लिए फ्लाइट में परमिशन कब होगी जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं। बड़ी संख्या में लोग दुबई से होकर सऊदी अरब ट्रेवल कर रहे हैं, तो अगर आप ट्रेवल करना चाहते हैं तो दुबई से सऊदी जा सकते हैं या फिर नेपाल से सऊदी जा सकते हैं। आगे दोस्तों कोई अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।